क्या ड्रैगन एगहेड में आएगा? क्या हमें खुद ब्लैक बेड यहाँ पे आता हुआ दिखेगा? या फिर क्या straw hat grand fleet Luffy की मदद करने के लिए यहाँ पे आएंगे? यही सारे सवाल बहुत सारे चैप्टर से लोगों के मन में थे। वेल गेस what, लगता है भाई हमारी ओडा सेंसेई ने सुन ली है, क्योंकि चैप्टर 1105 और चैप्टर 1106 को मिला के कौन कब और क्यों एगहेड में आएगा सब कुछ भाई रिवील कर दिया जाएगा। जहां पे भाई इस चैप्टर का एंड तो एकदम अनएक्सपेक्टेड होगा ही, लेकिन उसका टाइटल तो भाई उससे भी बढ़ के है। One Piece Chapter 1105 जिसका टाइटल है the peak of stupidity. तो चलो भाई अब फटाफट से गेस करो यहाँ पे किसकी बात हो रही होगी। अगर तुम यहाँ पे लूफी कहने वाले हो सो गेस अगेन, क्योंकि भाई इसका आंसर मुझे ही नहीं पता। I mean भाई चैप्टर के अंदर लूफी ने कुछ हरकतें तो करी हैं, लेकिन भाई इसको तुम लूफी का नॉर्मल बिहेवियर कह सकते हो, क्योंकि लास्ट चैप्टर की वजह से हम सोच रहे थे कि आखिर लूफी कहाँ पे गया है, उसके साथ क्या हुआ है, कहीं इसको ब्लैक बेड पायरेट्स ने भाई किडनैप तो नहीं कर लिया। लेकिन भाई अपना लूफी तो यहाँ पे फूड मेकिंग मशीन के आगे बैठ के बढ़िया से खाना ठूस रहा है। लूफी भी लाइक क्या kuma सैटर्न से फाइट कर रहा है, अच्छा बर्गर खा लेता हूँ। क्या फ्रैंकी ने सैटर्न के अंदर होल कर दिया, अच्छा नूडल्स खा लेता हूँ। क्या अब सांजी और किजारू की फाइट होगी, अच्छा अच्छा वैसे मीट तो काफी बढ़िया है। अब देखो चाहे लूफी को पहले खाना लाके किसी ने भी दिया हो, लेकिन भाई इतना खाना खाने के बाद भी यहाँ पे लूफी फाइट को छोड़ के और खाना खाने के लिए गया है। इस चीज को स्टूपिडिटी का पीक कहना I think सही तो नहीं होगा, क्योंकि वैसे तो ये लूफी का नॉर्मल बिहेवियर है, बट I think यहाँ पे लूफी ने चैप्टर के अंदर और भी कांड करे होंगे जो कि भाई हम चैप्टर के अंदर ही देखेंगे। वेल, इससे पहले कि चैप्टर के अंदर सांजी वर्सेस किजारू हो, यहाँ पे भाई किजारू एटलस के ग्रुप के ऊपर अटैक कर देता, जो कि भाई वैक्यूम ट्यूब की मदद से लेवल के अंदर जा रहे थे। यहाँ पे वो लेवल के अंदर जाने की कोशिश तो कर रहे थे, लेकिन इससे पहले कि वो लेवल के अंदर पहुंच पाते, यहाँ पे किजारू अपनी किक से उस वैक्यूम ट्यूब को भाई तोड़ देता है। इसका मतलब तो ये है कि अगर वो लोग ऊपर जा रहे थे तो भाई अब नीचे गिरने लगे होंगे, और अगर यहाँ पे बॉनी गिर रही है तो उसको तो भाई यहाँ पे सांजी ही बचाएगा। लेकिन भाई लीकर्स का तो यहाँ पे ये भी कहना है कि सांजी इस चैप्टर के अंदर कुछ बड़ा करने वाला है। वैसे इनकी बात सुननी तो नहीं चाहिए, पर तब भी हम पॉसिबली सांजी वर्सेस किजारू एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि अभी भाई और कोई तो नहीं है यहाँ पे फाइट करने के लिए। बट अगर यहाँ पे सांजी वर्सेस सैटर्न भी थोड़ी देर के लिए होता है तो भाई उतना शॉकिंग नहीं होगा। So I guess Sanji fans के लिए तो ये चैप्टर काफी ज्यादा बढ़िया रहने वाला है। अब एक पॉइंट यहाँ पे लीकर्स ने ऐसा दिया है जो कि थोड़ा कंफ्यूजिंग था। लीकर्स का यहाँ पे कहना है कि हमें डिफरेंट ओवरव्यू सीन्स दिखाए जाएंगे। अब इन ओवरव्यू सीन से यहाँ पे क्या मतलब है वो तो भाई क्लियर नहीं किया गया, लेकिन थोड़ा दिमाग चलाने के बाद मैं यही समझ पाया कि यहाँ पे हमें बाकी सारे स्ट्रॉइड के भी सीन दिखाए जाएंगे कि आखिर वो लोग क्या कर रहे हैं। मे बी जोरो वर्सेस लुची की फाइट भी यहाँ पे दिखाई जाए, और उसके साथ साथ हम एगहेड के बाहर का सीन भी देख सकते हैं, क्योंकि भाई काफी जल्द बस्टर कॉल होने वाली है। अब इस चैप्टर के मिडल में क्या होगा उसको तो भाई लीकर्स ने ऐसे इग्नोर किया है जैसे भाई किसी की क्रश कर दी है। बट भाई काफी बार जो लीकर्स है वो अच्छा पार्ट और जो मेन पोर्शन है वो चैप्टर के लिए छोड़ देते हैं। सो I hope यहाँ पे चैप्टर के मिड में हमें काफी बढ़िया चीजें देखने को मिले, नहीं तो भाई तुम लोग ही मिड मिड चैप्टर कमेंट करने लग जाओगे। सो अब आते हैं उस पार्ट पे जो कि ये कंफर्म कर देगा कि आखिर एगहेड के अंदर कौन आने वाला है, क्योंकि हम देखेंगे कि मरीन्स की एक शिप एगहेड के रिसर्च मेंबर और स्टाफ की जो शिप निकली थी एगहेड से उसका यहाँ पे पीछा कर रही थी ताकि वो उसे डुबा सके, क्योंकि सैटर्न ने तो भाई शुरू में उनको मारने का ऑर्डर दे दिया था। लेकिन इससे पहले कि वो कुछ ऐसा कर पाए, यहाँ पे भाई मरीन्स की शिप को किसी ने डिस्ट्रॉय कर दिया, जिसकी वजह से अब दूसरी मरीन की शिप से किजारू के लिए कॉल जाता है कि they are heading to Egghead. यानी कि जिसने मरीन्स की ये शिप डुबाई है वो भाई कोई अकेला पर्सन नहीं है, बल्कि एक पूरा ग्रुप है। सो भाई सोचो सोचो आखिर कौन हो सकता है। सबके दिमाग में पहले तो यहाँ पे ब्लैक बेड पायरेट्स आएंगे क्योंकि उनकी शिप यहाँ पे हमने देखी थी और उसके बाद कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई। लेकिन भाई पॉइंट नंबर वन, जब हमने उनकी शिप देखी थी तो एगहेड के आसपास कोई भी मरीन्स की शिप नहीं दिख रही थी, सो इसका मतलब उनको तो भाई ऑलरेडी एगहेड के अंदर होना चाहिए था। और पॉइंट नंबर टू, यहाँ पे वो एगहेड के रिसर्चर वाली जो शिप है उसको क्यों बचाएंगे। अब भाई ये पॉइंट्स तो मैंने तुम्हें दे दिए, लेकिन इन्हीं को कॉन्ट्राडिक्ट करने के लिए कुछ कहना चाहूंगा। मे बी जो पर्सपेक्टिव हमने ब्लैक बेड की शिप का देखा था वो काफी दूर और बैक साइड का था, जिसकी वजह से मरीन्स की जो शिप थी वो नहीं दिख रही होंगी। और मे बी मरीन्स और जो एगहेड वाली शिप है उसमें काफी डिस्टेंस होगा, तो मरीन्स की शिप को अपनी तरफ आता हुआ देख यहाँ पे ब्लैक बेड पायरेट्स ने उसको भाई डिस्ट्रॉय कर दिया होगा। अब इस शिप के अंदर ब्लैक बेड है या फिर नहीं और उसका मोटिव क्या है उसकी बात तो भाई मैं चैप्टर के अंदर ही करूंगा। सो अब यहाँ पे हमारे पास दो और ऑप्शन बचते हैं, एक तो है भाई revolutionary army और जो दूसरा है वो है भाई स्ट्रॉ हैट ग्रैंड फ्लीट, जिसकी भाई जो पॉसिबिलिटी है वो काफी ज्यादा लग रही है। revolutionary army इसलिए भाई क्योंकि उनकी जो टाइमलाइन है वो काफी ज्यादा कंफ्यूजिंग है कि आखिर किस टाइम में वो कम्बा किंगडम में थे, कब भाई kuma वहां से भागा। अज्यूमिंग कि यहाँ पे kuma ड्रैगन और वेगापंक शाका की बात करने के बाद भागा, सो revolutionary army का यहाँ पे आना पॉसिबल है। लेकिन भाई अगर तुम लोगों को याद होगा तो जब स्ट्रॉ हैट ग्रैंड फ्लीट बनी थी तो वहां पे एक बात कही गई थी कि इसके सारे मेंबर्स काफी स्ट्रॉन्ग बनेंगे, जिसके बाद वो एक ग्रेट हिस्टोरिक इंसिडेंट कॉज करेंगे। और इस चीज को यहाँ पे ऐसे पोर्ट्रे किया है कि ये चीज हंड्रेड परसेंट होना कंफर्म है। और भाई एगहेड को भी तो ऐसे बड़े इंसिडेंट के रूप में दिखाया गया है, तो स्ट्रॉ हैट ग्रैंड फ्लीट का यहाँ पे आना पॉसिबल है और मे बी भाई उन्हीं ने एगहेड वाली शिप को बचाया हो। वेल, ये सारी चीजें चैप्टर के अंदर तो क्लियर हो ही जाएंगी। सो अगर तुम्हें चैप्टर का हिंदी एक्सप्लेनेशन देखना है तो भाई फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलता हूं तुमसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।